Hello guys and welcome back to my new vlog. So आज का ये जो व्लॉग है वो मैं शूट कर रहा हूँ आज यूट्यूब के काफ़ी ट्रेंडिंग टॉपिक पे। Yes exactly Adnan zero seven roasting के ऊपर। ये वीडियो में आज हम यही बात करेंगे। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करें। One more thing, bell icon press करना ना भूलें ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको यूं ही मिलते रहे। सो चलिए चलते वीडियो की तरफ आगे बढ़ते हैं और जानते हैं क्या चल रहा है जिसकी वजह से यूट्यूब में काफ़ी ट्रेंडिंग में है अदनान जीरो सेवन ट्रेंडिंग। चलिए। हाँ, तो जैसा कि आप लोग को पता चल गया होगा मेरे यूट्यूब के थंबनेल से कि आज का जो टॉपिक है वो अदनान जीरो सेवन रोस्टिंग के ऊपर है, जो काफ़ी ज़्यादा ट्रेंडिंग में है यूट्यूब के टॉपिक में। सो, ये जो ट्रेंड चल रहा है वो अदनान जीरो सेवन जी ने ही काफ़ी ज़्यादा ट्रेंड कर दिया है उनको, जिन्होंने उनको रोस्ट किया है thugesh जी, महेश केशवाला। उन्होंने काफ़ी यूनिक और कॉमेडी टाइप में रोस्ट किया था। उनके K G F chapter two reels, Instagram reels पे उन्होंने कुछ मिस्टेक्स पॉइंट आउट किए थे, जो वीडियो मैं आपको अभी प्ले करके दिखा रहा हूँ, आप चेक कर लीजिए, उसके बाद बात करते हैं।
गरुड़ा को मारने के लिए एक रॉकी पैदा किया तो इस रॉकी को मारने के लिए एक और रॉकी पैदा नहीं कर सकते क्या? मेरे बाप से ही नहीं हुआ तो मेरे बाप की कसम किसी से भी नहीं होगा।
सो, देखा आपने वीडियो में जब वो आते हैं फेस किसी और तरफ रहता है तो उनके ब्लेज़र में गॉगल नहीं रहता है, लेकिन जब वो जैसे ही डायलॉग बोलते हैं तो अचानक से उनके ब्लेज़र पे गॉगल आ जाता है। अगेन जैसे वो डायलॉग ख़त्म करते हैं और ख़त्म करने के बाद जब वो आगे जाते हैं फिनिशिंग की तरफ, तो वो अब दूसरा गॉगल अपने पैन के जेब से निकाल के वेयर करके आगे बढ़ते हैं। सो बस यही मिस्टेक को उन्होंने हाईलाइट किया था महेश केसवाला जी ने, thugesh जी ने, उसकी वजह से काफ़ी ट्रेंड में चले गए। सो, ये ट्रेंड में जा तभी जाता है जब controversy क्रिएट होती है, और controversy create Adnan zero seven ने ही की थी। सो, क्या पता अदनान जी की आ, ये आदत ही है या फिर वो ऐसा जानबूझ के करते हैं controversy क्रिएट करने के लिए ताकि वो ट्रेंड में रहें। मे बी मुझे लगता है कि उन्होंने जानबूझ के किया होगा ताकि वो ट्रेंड में बन सके। सो, जो महेश केसवाला जी हैं, जो thugesh जी हैं, उन्होंने काफ़ी कॉमेडी टाइप में उनको रोस्ट किया था। और thugesh जी को जहाँ तक मैं जानता हूँ, उनकी जित जितनी भी मैंने वीडियो देखी है रोस्टिंग वाली, वो कभी भी किसी भी YouTubers को या tiktokers को कुछ भी गलत नहीं बोलते हैं, ना ही कोई अब्यूजिंग वर्ड यूज़ करते हैं, ना ही उनको ऑफेंस करते हैं, राइट। वो काफ़ी पॉजिटिव वे में, काफ़ी कॉमेडी वे में उनको रोस्ट करते हैं, उनको पॉइंट आउट करते हैं। बट जिनको जिनको रोस्ट करते हैं उनको काफ़ी पॉजिटिव वे में उनको रिवर्ट बैक करना चाहिए। अगर उनको कुछ गलत लग रहा है तो उनको पॉजिटिव वे में रिवर्ट करना चाहिए था। बट अदनान जी ने ऐसा नहीं किया। अदनान जी ने क्या किया, उनको रात को दो बजे फ़ोन किया, ठीक है, और उनको धमकी दे रहे थे, थ्री टेन कॉल किया, उनको धमकी दे रहे थे और उनको यहाँ तक कि ये भी बोला कि सा, आ, सामने सामने आओ, दो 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 हाथ कर लेते हैं, बॉक्सिंग मैच के लिए चैलेंज किया, माँ बहन की गाली दिया, वट, ये तो मुझे नहीं पता। आ, ये ये सारी बातें thugesh जी ने ही अपने सेकंड वीडियो में बताया है। उनका वीडियो आप चेक कर सकते हो, उनके चैनल पे अवेलेबल है। और अगेन बोलते हैं ना, हर चीज़ का उत्तर प्रत्युत्तर होता है। जब आप किसी को उत्तर दोगे तो उसका प्रत्युत्तर भी आपको मिलेगा। तो जैसे ही आपने Adnan07 ने उनको रात को दो बजे कॉल किया और उनको धमकी वमकी दी, तो उन्होंने उस उसके अगेंस्ट में वीडियो बना के उनको काफ़ी करारा जवाब भी दिया। सो अगेन उन्होंने जो वीडियो बनाया है, सेकंड जो प्रति रिप्लाई किया है उनको, काफ़ी अच्छे वे में दिया है। Really I hats off thugesh ji, I really like that way, the way you respond to Adnan07. I like that uh, way, the the way you um, making your video and roasting video, really. अब मुझे काफ़ी अच्छा लगा। बट अदनान जी को पता नहीं क्यों उसमें बुरा लगा। अदनान जी चाहते तो उनसे कॉल पे बात कर सकते हैं, जबकि कॉल पे बात हुई भी थी उनकी, तो बोल सकते थे भाई क्या गलती उसमें आपको हुई, मुझे बताइए। बट उन्होंने ऐसा ना करके डायरेक्ट उनको माँ बहन की गाली और मारपीट करने के लिए चैलेंज किया। That is not a good thing. So मैं एक सजेशन देना चाहूँगा अदनान जी को। मैं इतना सजेशन मतलब सजेशन देने लायक तो हूँ नहीं, बट फिर भी अगर वो मेरी कभी वीडियो देखें तो डेफिनेटली प्लीज़ इस चीज़ को अप्लाई करना अपने लाइफ में कि आप एक सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर हो, ठीक है, आपको बहुत सारे लोग फॉलो करते हैं, आप उनके लिए एक इंस्पिरेशनल हो, ठीक है, आप उनको इंस्पायर कर रहे हो। सो, आप जिस वे से उनको मतलब आप ऐसे रिवर्ट करते हो या थ्रेटन कॉल करते हो, मे बी इसका इम्पैक्ट आपके फॉलोअर्स को पड़ सकता है, राइट। सो प्लीज़ ऐसे रिएक्शन मत दीजिए। आपको रिएक्शन देना है तो पॉजिटिव वे पे दीजिए, वरना मत ही कीजिए, राइट। सो प्लीज़, आपके 11 मिलियन फॉलोअर्स हैं इंस्टाग्राम पे और यूट्यूब में भी आप, आपके चैनल्स हैं। आपके इस controversy की वजह से आपने जो जिस तरह से इनको थ्रेटन कॉल किया था उसकी वजह से आप ये ट्रेंड में आ गए हो। और सीधी सी बात है, इसके पहले भी यूट्यूब वर्सेस टिकटॉक का वॉर हो चुका था। अगेन आपके वजह से यूट्यूब यूट्यूब वर्सेस टिकटॉकर या फिर का वॉर स्टार्ट हो गया है। आई थिंक मुझे लग रहा है ये वॉर आप लोग जानबूझ के चाहते हो कि हो ये। आपको ये पता है जैसे टिकटॉकर्स एक दूसरे से कनेक्टेड रहते हैं, वैसे यूट्यूबर्स भी एक दूसरे से कनेक्टेड रहते हैं। जितने भी बड़े बड़े youtuber हैं वो एक दूसरे से कनेक्टेड रहते हैं। तो अगर आप किसी भी एक youtuber को गलत बोलोगे ना, सीधी सी बात है उनके सपोर्ट में सारे youtuber आ जाएंगे। सो प्लीज़ आप कंटेंट क्रिएट करते हो, सो कंटेंट क्रिएट करिए। अगर आपको किसी की कंटेंट गलत लगती है तो आप उसको पॉइंट आउट करके उसको पॉजिटिव वे में रिवर्ट कीजिए, but don't abuse like this. मतलब किसी को गाली गलौज मत दो, किसी को मारपीट करने की चैलेंज मत दो, ठीक है। That is not the good way. आप काफ़ी अच्छे लेवल पे पहुंच चुके हो। सो प्लीज़ बस इतना ही कहना चाहूँगा। बाकी अदनान Adnan07 काफ़ी समझदार है, काफ़ी मैच्योर है, सो समझ सकते हैं। thugesh जी को तो भाई हैट्स ऑफ है। अब जो देखते हैं क्या होता है। चलिए फिर चलते हैं, आज का जो व्लॉग है यहीं पे ख़त्म करते हैं, आज का जो टॉपिक है यहीं पे ख़त्म करते हैं। मिलते हैं फिर नेक्स्ट टॉपिक पे, तब तक के लिए बाय। जय हिंद, जय भारत, टेक केयर।